नमस्कार आप देख रहे हैं विराट 24 नियूस मैं पूजा गेहूं हरी सबजियां नीलगाय के द्वारा प्रती दिन नश्ट कर दी जा रही हैं साथ में ही 15 से 30 नीलगाय खेतों में प्रवेश कर जाती हैं जिस खेत में जुन जाता है उस खेत की फसल को चरने के अलावा बरबाद भी कर देते हैं वही नीलगाय के तांडों से मुक्ति के लिए किसानों के द्वारा जिला प्रशासन और वन्विभाग के अधिकारियों का ध्यान आक्रिस्ट कराते हुए किसानों को राहत पहुशाने की दिसा में पहल करने की अपील की गई है नीलगायों से त्रस्ट किसानों की माने तो जुन्ड के जुन्ड नीलगायों को भगाने के लिए कई बार प्रयास किया गया उनके जुन्ड को खदर कर कई बार भगाया भी जाता है लेकिन अगले दिन वो फिर से लोटाते हैं और ऐसे में समझ नहीं आ रहा कि क्या उपाई किये जाए नीलगायों का आतंक दिनों दिन बढ़ता ही जा रहा है जिले के जादा तर गाओं के बधार में दरजनों नीलगायों के जुंड को फसल बरबात करते हुए देखा जा सकता है किरसी के लिए घातक साबित हो रहे है नीलगायों से मुक्ति के लिए ना जिला प्रसासन कुछ पहल कर रही है और ना ही वनविभा कुछ करने के मूर में दिख रहा है और ऐसी सिति में जिले के किसान भगवान के भरो से खेती करने को मजबूर है किसान बताते हैं कि नीलगाय जंगली जीव है इसलिए उन्हें चूने एवं मारने पर वन्यप्राणी अधिनियम के तहत कारवाई भी की जाती है जिसके कारण नील गाय को ग्रामीर मारने से बेहत डरते हैं परंतु किसानों की परिशानी दिनों दिन बढ़ती ही जा रही है तमाम बड़ी खबरों के कंसल्टेंट GS108 आश्रवाद प्लाजा धेकहा में खुल गया हम सिर्फ घर नहीं बनाते हैं हम बनाते हैं आपके सपनों का घर कंप्लीट फॉर्निचर मॉडियूलर किचर फॉंग सीलिंग वाल पेपर 3D डिजाइन की सेवाएं उपलब्त एक बार सेवा का उसर जरूर प् जरूर प्लाजाएं वाल